हलो मेरे नाम है चंदरहास, श्टडी स्मार्ट में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे IBPS RRBPO 2016 के मेंस में आया हुआ दूसरा सेट पहला सेट जो मैंने आपको दिया था तो उसके बाद बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके कहा किसके सारे आपको डिया शाहिए तो आज मैं यहाँ पर आपके सामने लेकर के आए हो दूसरा सेट, हाला कि यह सेट काफी इजी है और इस तरह का सेट अगर एक्जाम में आता है तो इसको तो आप छोड़ नहीं सकते हैं मतलब इसको छोड़ने का रिसका आप नहीं उठा सकते हैं सारे questions doable हैं आसानी से बहुत ही कम समय में आप इसको कर सकते हैं अगर इसको भी छोड़ के आएंगे तो फिर एक्जाम में आपके select होने के chances लगभग ना के बराबर हो जाते हैं इसमें एक set और आया हुआ था जो कि आपका train के अपर अधारित था उसको भी मैं देने का प्रयास करूंगा आपको चली पहले देख लेते हैं यह set क्या है क्या इसमें question पूछे गया है कैसे इसको solve करते हैं तो यहां पर हम देखते है question क्या लिखा गया है लिखा गया है given below is the pie chart showing the distribution of number of student of a school who are involved in five different games मतलब किसी school में पढ़ रहे है बच्चों का यहां पर pie chart में दिया गया है detail जो पांच तरह के अलग-अलग गेमों participate करते हैं तो हर एक गेम में कितने percent बच्चे हैं यह यहां पर बताया गया है ठीक है the table shows the ratio of boys to girls among them study them carefully answer the following question और यह जो टेबल है यह क्या दिखाती है हर एक खेल में boy और girl का ratio कितना है the number of girls in swimming are what percent of the number of girls in tennis वही है अपको निकाल लेना कि swimming में कितनी girls हैं और ट कर देना है उसको कितनी girls tennis में हैं इन्टु में hundred और आपका answer आपके सामने होगा तो कैसे निकालेंगे हम number of girls swimming कितनी हैं तो हम पहले निकाल लेते हैं कि swimming में देखते है कि total student है कितने तो ये क्या है? "'800 टोटल लिटवूण है' तो हम क्या करेंगे? अठारा रा सव काा 12% NP G, मतलब इसको ऐसे नहीं करनाा, बारा बटे मेंशुवख करके आप कादने बैठी है, या बारा से गुना करिए, बड़ा असान होगा कि 12 percent जैसे है तो है तो आप इसको ऐसे तोड़ सकते हैं 12 को 12 को लिख सकते हैं 10 परसेंट प्लस 2 परसेंट की रूप में तो 1810 होगा कितना यह सारा कम आपको दिमाग में करना लिखने की तो जरूद भी नहीं है यह कितना हो जाएगा, 180, और 2% कितना हैगा, 1800 का ठारदूनी, 36, कितना जाएगा, 36, अगर दोनों को आप जोड़ेंगा, 180 और 36, तो यह कितना हो जाएगा, 216, तो 216 अपको मिल गए, अब यहां से लेकर कि यहां तक का जो काम है, आपको दिमाग में करना है, इसको लिखने की girls की संख्या कितनी है, तो हम देख लेते हैं, यहां पर swimming का आखड़ा कहा दिया गया है, यह है, तो इसमें देखे, ratio कितना है, 3 to 5 का है, और girls का ratio किया है, यहां पर 5 भाग है, तो हम इसको गुणा किस से करेंगे, 5, बटे में कितना, 5 और 3, 8, बटे में 8, कितना आ जाएगा द 25 होगा, 8 सते 56, यह 8 से कर गया, 27 गुणे 5, कितना होता है, 27 गुणे 5, 135, ठीक है, तो यह girls की संख्या किस में, swimming में, तो ऐसे आप लिख सकते है, girls की संख्या किस में है, swimming, अब हम निकाल लेते हैं, कि girls की संख्या किस में, tennis में, तो girls की संख्या किस में, तो यह भी वैसे ही ह इतना जाएगा साधे 400 तो साधे 400 आ गया टोटल नमबर अफ इस्टुडेंट लेकिन आपको लड़कियां निकालने कितनी है तो यहां पर लड़कियों का भाग कितना है तीन और डिवाइड़ वाइड वाइट फाइफ क्यों पता है ना तीन और दो पांच पांच से काट यह इतना हो जाएगा नौ कितना को डिवाइड करना तो यह देखेए कि किस से पंच परसेंटेज आपका पहले है तो यह मत्तलर इसका प्रसेंटेज पंचा गया है तो यह आपका उपर रहेगा तो 135 बटे में 270 और गुणे में 100 अब सोचेँगे इसको आसानी से कैसे कर सकते है है सबसे पहली बात तो क्या है कि आपको टोटल नंबर यहां पर गल से अब वह जो भी निकालना बड़ा आसान है बस आपको दिमाग में इसको कल्कुलेट करना होगा परसेंटेज के टम में ठीक है तोड़ करके आसानी से आप निकाल सकते हैं तो 135 के आकड़े बड़े आसान से यह देखे तो डी वाला उप्शन आपका सही है ठीक है इसको करके आप आगे बढ़ सकते हैं तो बहुत ही इजी इजी सारे कोश्चंस हैं यहां पर दिये गए इसको अगर छोड़ते हैं आप तो एक्जाम में सेलेक्ट होने के चांसे आपके कमंक्यों कि यह जो कोश्च ide और होकी के निकाल करके उनका सम बताना है आसान हम निकालोव यां करते हैं इसको आप 10 प्लस 3 कितना होगा 183 परसेंट कितना होगा 18 गुणे 3, 54 अब 180 में अगर आप 54 जोडेंगे तो कितना मिलेगा 8 और 5 कितना होगा 13 तो कितना मिलेगा 234 देखा ऐसे ही आपको निकालना होगा दिमाग से कुछ भी लिखा नहीं और explain करके आपको बता भी दिया नमबर आप बॉइस निकालने हैं तो क्रिकेट में देखे कितने बॉइस हैं तो कितना होगा 2 बाइ 3 तीन से काटिए 3 सते 21 और यह दो बचेगा 3 अठे 24 अठतर गुणे 2 आप करेंगे तो आपको कितना वैली मिलेगी यह मिलेगा 156 यह तो आगया किसमें बॉइस की संख्या क होकी में होकी में देखे कितना परसेंट है 30 परसेंट है यह तो बड़ा असान है 18 गुणे 3 करेंगे कितना हो जाएगा 540 मिल ठीक है और कितना इससे गुणा करना है तो होकी में देखे क्या है 7 इस टू 3 का रेश्यू है मतलब है 7 अपन में 10 आ जाएगा 0 से 0 कर गया अब 54 गुणे साथ आपको करना है गुणा भी कर सकते हैं एक ही नंबर है साथ चोग एठाइस हो गया साथ पचे 35 35 और दो 37 यह कितना गया 378 अब दोनों को जोड़ लीजिए आप 156 और 378 कितना आजेगा आठ और 614 साथ पांच बारा बारा एक तेरा तीन एक चार चार पांच कि से हो गया यह वाल ऑप्शन सही हो गया ठीक है मेरे खाल से कोश्चन बहुत आसान है आपको समझ में आ रहे होंगे कैसे इनको करना है अब नेक्श्ट देखते हैं क्या है वाट इस दा रेशियो और बॉइस इन फुटबाल तो देखिए करना आसान किस लिए है आप समझ के और थो यहां करने फ्रस्ट कोश्टन में क्या निकाला अगर निकालत गया तो इसको दुबारा अब नइस वास अगर क possibility नहीं होते तो हम सोसते कि इसमें number of student कितने दिये गए थे फिर से आपको निकालना पड़ सकता है लेकिन जब number of student आपके यहां पर fix दे दिये गए है ठारा सो तो आपने एक value जो निकाल ली है उसको दुबारा नहीं निकालना है बलकि वस उसका use करना है आपको ठीक है यहीं से समय आपका बचेगा अब जो लोग उसमें value को फिर से निकालेंगे उनके लिए समय क्या होगा बढ़ जाएगा ठीक है तो आप यहां से नोट कर सकते हैं कि 135 और 270 को जोड़ करके वहां पर पूंचा गया है उस value को आप डारेक्ट रख दीजिए तो 135 और 270 आप जोड़ यह कितना मिलेगा आपको इतने बॉइस की संख्या निकालनी है फुटबॉल की तो आसान हो जाएगा बीस परसेंट है अठारा सो का तो कितना हो जाएगा तीन सो साथ तो टोटल नंबर अफ इस्टुडेंट हो गए फुटबॉल देखे कितना है बॉइस का हिस्सा तो यह 5 और गुणे में क्या हो ज निकालना है तो 200 बते में 405 से कट करिए चार बार जाएगा यह आठ बार जाएगा एक बार जाएगा कितना गया 40 बते में 81 और कट सकता है क्या तो और यह आगे नहीं कट सकता है option ने देखिए ऐसे मिल ला ही 80 तो मिल लेकिन यहां 50 है यहां 83 यह 40 बटे में 80 यह 40 सही 80 यह 40 इस्टू 81 का ratio आपको मिल गया इस question में आपने क्या समझा कि जिस भी value को आपने एक बार निकाल लिया है ध्यान रखी उसको दुबारा नहीं निकालना है और सबसे important बात क्या है कि अगर यहां पर number of student यह जो भी values दीगें वो fix हैं तो अगर यहां पर number of student नहीं दिया गया होता जैसे हरे question में अलग number of student all five games together is approximately what percent of total number of student अब total number of student से जितनी भी गल्स हैं वो पांचों गेम्स में उनका आप से percentage पूँचा गया है X is what percent of Y तो निकालना है आपको आपको क्या निकालना होगा कि total number of student तो आपको पता है कि यहां पर बटे में क्या आजाएगा अठारा सो तो आजाएगा लेकिन उपर जो पांचों गेम्स में कितनी गल्स हैं वो आपको निकालना पड़ेगा तो एक बात का धिहान आपको तो और कहीं पर नहीं निकाला तो यह दोनों वैल्यूस तो आपको फिर से निकालना जरूत नहीं है बस बाकी के जो तीन गेम बचे हुए हैं उनकी वैल्यूस आप निकाल लीजी ठीक है तो अगर हम ऐसे कहें कि number of girls in cricket कितनी हो जाएगी अगर जैसे ही cricket का नाम आपके सामन पर नहीं निकालने क्यों क्योंकि यहां पर आपने पहले से निकाल रखा या इसका दूसरा तरीका भी क्या हो सकता है कि यहां पर हमने cricket के बारे में देखा था कि जब cricket का देखा था कि boys की संख्या निकाली थी तो यहां पर पूरे total number of student कितने थे तो वो थे 234 और इसमें से यहां पे बचेगा 12, और 12 में से 5 जाएगा तो कितना बचेगा, 7 बचेगा, 7 बचेगा, 78, 78, तो आप डारेक्ट यह यह यहां पे लिक सकते हैं, number of girls in cricket, वों, यह कितना जाएगा, 78, 38, क्या-क्या पता है वो भी लिख लेज़े, number of girls in tennis, यह पता है कितना है, तो यह है 270, number of girls in swimming, यह कितना है, तो यह है 135, और हमको क्या निकालना है, number of girls in football, और football वाला case भी इमने क्या पीछे ही देखा है, कि यहां पे हमने boys की संख्या निकाली है, कितनी आई है, boys की संख्या तो तो वो आई थी 200, total कितने boys थे तो वो थे 360, तो यहां पर लड़कियों की संख्या कितनी होगी, तो जाहिर सिवा थे यहां पर लड़कियों की संख्या कितनी हो जाएगी, 160, अब लाश्ट में हम निकाल लेते हैं, number of girls in hockey कितनी थी, तो hockey भी हमने देखा था, यहां पर कि हमने boys निकाल ली थे, hockey में कितने थे, तो उते 378, कितने में से 540 में से, तो हमको क्या करना है, बस इसको घटा लेना है, 540 में से 378 को हम घटा लेते हैं, कितना एगा, 10 में से 8 जाएगा, कितना उचेगा, 2 बचेगा, यहां पर 13 होगा, 13 में से, 7 जाएगा, 6 बचेगा, और यहां पर 4 में से 3 जाएगा, तो कितना गया, 162, तो यहां पर लिखे लेते हैं, 162, अब आप क्या करें, टोटल कर लिजिए, यह 8 होगा, 8, 5, 13 होगा, 13 और 2, 15 हो जाएगा, 5 बचेगा, 7, 7, 14, 14 और 3, 17, 17, 17 और 12, कितना हो जाएगा, 29, 29 और 13 हो जाएगा, फिर यह क्या हो जाएगा, 2, 13, 14, 15, और 5, 13, 8, कितना गया, 805, तो यह गल्स की टोटल संख्या कितनी आ गई, 805, तो यह 805 यहां पर लिखा, गुणे में क्या करेंगे, 100 करेंगे, 20 से 20 कड़ गया, अप्रॉक्समेट आपको निकालना है, और यहां पर वैल्यूस काफी पास-पास हैं, तो देखें, 18 से गर काटें इसे, 18 गुणे में 4, 18 चोग 72 होगा, फिर यह कितना गया, 85 बचेगा, फिर 18 चोग 72 होगा, यह 18 पंचे करेंगे, तो 90 हो जाएगा, जो कि 85 से छोटा है, तो मतलब 45 परसेंट से तो उपर वैल्यूस जानी नहीं इतना तो आपको समझ में आ गया है, तो फिर देखते हैं, यह कितना गया, 44 आ गया, फिर पॉइंट लगाएं, सम्थिंग वैल्यू आईगी, मतलब यह जो वैल्यू है, 44 से लेकर के 45 के बीच में लगभग रहेगी, तो कौन्स ऑप्शन इसमें सही हो सकता है, 48 नहीं, 40 नह फिर से कोई calculation नहीं किया, percentage निकाल के, total number of student निकाल के, फिर girl के संख्या निकाली, नहीं, हमने जो पहले आंकडे निकाल लिये थे, उसी का use किया हुआ है, जिससे हमारा समय बचा है, समय बचाना आपके हाथ में, कितना ज्यादा कंजूसी आप कर सकते हैं, वो आपको देखन ठीक है, अब next problem देखते हैं, क्या लिखा है, find the difference between number of boys in swimming to that in football, ये आसान है, आप मुझे करके बता सकते हैं, अगर आप कर सकते हैं, तो आप मुझे as a homework के करके बताईएगा, और बताईए कौन साप्शन इसमें से सही है, काफी आसान है, ध्यान रखे हैं, हमने यहाँ पे आ आसानी से बता सकते हैं, कि इसमें कौन साप्शन आपका सही होगा, और answer कितना आएगा, दोनों ही चीजे मुझे comment करके बताईएगा, तो इस वीडियो में बस इतना ही, अगर आप को वीडियो पसंद आया, तो आप इसे like करना ना भूले, और आप चाहते हैं, किसका next part, जो आपको कैसे करना है, ग्राफ को लेकर के, ठीक है, तो comment करके मुझे बताना बिलकुल भी, ना भूले, और यह वीडियो अगर पसंद ए, काफी आसान सी वीडियो थी, अपने दोस्तों के साथ भी शेर कर सकते हैं, उन्हें भी बता सकते हैं, कम सकम इस तरह कोशन तो छोड़ के आने वाले नहीं हैं, एक्जाम में आएंगे तो, तो यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आप इस सी के लिए वीडियो देख बार के लग्याद पिंग चैनल के लिए और आपकेन, चैनल वीडियो को आपकेन, तो यह थिस चैनल को देखने कर दियो को देखने कर लिए